चीन के साथ भारत की तनातनी एक बार फिर बढ़ सकती है। रिचर्ड वर्मा के नौर्थीस्ट के इस राज के दोरे पर विरोध जता चुके हैं। हलाकि विदेश मंत्राले ने चीन की उसापत्ती को खारश कर दिया था जो 21 ऑक्टूबर को वर्मा के अरुनाचल के तवांग दोरे को ले कर थी। मंत्राले का कहना था कि ये राज भारत का अभिन्न हिस्सा है। सूत्रों ने बताए कि सरकार ने तिबबत के निर्वासित नेता दलाई लामा के प्रस्तावित अरुनाचल प्रदेश दोरे को मन्जूरी दे दी है। इस कदम से चीन की बेचैनी बढ़ेगी। चीन ने 2009 में भी दलाई लामा के अरुनाचल प्रदेश दोरे का विरोध किया था। मौझूदा दलाई लामा 1969 में तवांग के जरिये चीन से भारत पहुँचे थे। इससे पहले के भी एक दलाई लामा का जन्म तवांग में हुआ था। इससे पहले चीन ने सोमवार को कहा था कि वो वर्मा के अरुनाचल प्रदेश दोरे का सक्त विरोध करता है क्योंकि ये भारत और चीन के बीच विवादास पद शेत्र है। वर्मा ने तवांग फेस्टिवल में हिस्सा लेने के अरुनाचल प्रदेश का दोरा किया था। उन्हें अरुनाचल के सीम पेमा खांडू ने नियोता भेजा था। चीन के विरोध पर विदेश मंत्रौले के प्रवक्ता विकास्वरूप ने कहा था। अमेरिकी राजदूत ने अरुनाचल प्रदेश का दोरा किया। ये राज्य भारत का अभिन हिस्सा है। इसमें कुछ भी असमान्य नहीं है। इससे पहले चीन ने भारत और चीन के बाद सीमा विवाद में अमेरिका के दखल की बात कही थी। चीन के स्टेट काउंसलर यांग जीएची जल्द इस मसले को उठा सकते हैं। वो भारत के साथ सीमा मामले पर बाचीत के लिए चीन के विशेश प्रतिनी दी हैं। यांग के साथ बाचीत में भारत पियोके के जरिये गुजरने वाले पाकस्तान एकनोमिक कोरिडोर का मुद्द उठाएंगे। साथ ही मसूद अजहर के खिलाफ सयोक्त राष्ट में चीन से मदद की मांग भी दोहराएंगे। आपको बता दें कि चीन अरुनाचल अरुनाचल